हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राजेश। इस वीडियो में बताऊंगा आयुर्वेद के अनुसार आम किस तरह से खाना चाहिए, यानी कि आप आयुर्वेद के अनुसार किस तरह से आम खा सकते हैं, आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों, आयुर्वेद के अनुसार आपको जब भी आम खाना हो तो कम से कम इसको दो घंटे के लिए पानी में भिगोना बहुत ज़रूरी होता है। इससे क्या होता है, मैंने एक वीडियो में बताया था कि इसकी प्रकृति जो होती है गर्म होती है। आम जब कच्चा रहता है तो इसकी प्रकृति ठंडी रहती है, आम जब पक जाता है तो इसकी प्रकृति गर्म हो जाती है। तो इसकी प्रकृति को शांत करने के लिए आपको इसको कम से कम दो घंटे कह सकते हैं ठंडे पानी के अंदर डुबो करके रखना चाहिए। और रात के समय आयुर्वेद कहता है कि आपको आम का सेवन नहीं करना चाहिए, इससे आपके चेहरे पे कील मुहांसे निकल सकते हैं, क्योंकि इसकी प्रकृति गर्म होती है और ये आपके शरीर के टेम्परेचर को बढ़ा सकता है। इसलिए आपको रात के समय आम का सेवन नहीं करना चाहिए। और सुबह सुबह खाली पेट भी जिन लोगों को गैस बनता है उनका इस उन लोगों को इसके सेवन नहीं करना चाहिए। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहा होगा। अच्छा रहा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।